महराश्ट नव निर्मान सेना के प्रमुक राश्ठ ठाक्रे हमेशा से ही अपने विवादित बयानों के लिए चर्चा में रहते हैं इस बार राश्ठ ठाक्रे ने बॉलिवुड के सितारों को आड़े हातों लिया उन्होंने दिवांगत अक्टर्स श्री देवी और बैड मैन अक्टर अक्षे कुमार पर विवादित बयान दे कर नया बवाल खड़ा कर दिया है राश्ठ ठाक्रे ने कहा कि श्री देवी की मौच शना पीने के कारण हुई इसलिए उन्हें तिरंगे में लपेट कर राजे के सम्मान देना गलत है वो इतने पर ही नहीं रुके उन्होंने ये सवाल भी किये हैं कि श्री देवी ने देश हिन के लिए कौन सा काम किया है इसी कारिकर में उन्होंने अक्टर अक्षे कुमार को भी निशाना बनाया अक्षे कुमार ने बैड मैन टॉलेट एक प्रेम कथा जैसी फिलमे की हैं ये फिलमें सरकारी प्रचार जैसी लगती हैं वो जबरदस्ती मनोच कुमार बनने की कोशिश कर रहे हैं अक्षे कुमार देश भक्ती की बाते करते हैं जबकि वो खुद भारत के नागरिक नहीं हैं उनके पास कनेडियन पासपोर्ट है अब इन बयानों पर बॉलिवुड के सितारों की क्या प्रतिक्रिया होगी इस पर सब की निगाहे होगी उनके नहीं होगी